नमस्कार दोस्तों, tstailorpoint में आपका स्वागत है। आज हम शर्ट की कटिंग बिल्कुल आसान और परफेक्ट तरीके से आप लोगों को बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों कपड़े को उल्टा करके बिछा लेना है। ये देखिए, ये हमारा ऊपर का उल्टा है और ये अंदर तरफ का सीधा है। तो चलिए दोस्तों, आज का शर्ट का मेजरमेंट देख लेते हैं। आज का हमारा शर्ट का मेजरमेंट इस प्रकार है दोस्तों। लंबाई है अट्ठाईस इंच, चेस्ट है छत्तीस इंच, शोल्डर है साढ़े सत्रह इंच, कॉलर है चौदह इंच और पेट है बत्तीस इंच, हिप है चौंतीस इंच, आस्तीन है पच्चीस इंच और हमारा मोहरी है पौने नौ इंच। इस मेजरमेंट के हिसाब से आज हम शर्ट की कटिंग करेंगे। सभी प्रकार के कपड़ों की कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए हमारे YouTube channel tstailorpoint को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। सबसे पहले दोस्तों इसको सीधा कर लेंगे, जो आड़ा तिरछा कपड़ा है उसको। उसके बाद दोस्तों हम लंबाई को देखते हैं। हमारा लंबाई है अट्ठाईस इंच, तो हम इसमें एक इंच प्लस करके यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। तो हमारा एक इंच प्लस करेंगे तो तीस, उनतीस आएगा। तो उनतीस इंच पे हम लोग यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर भी एक मार्क लगा लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे। अब दोस्तों हम यहाँ पर प्लेट के लिए निशान लगाएंगे पौने दो इंच पे। मैं यहाँ पर सवा इंच का पट्टी लगाता हूँ, इसलिए मैं पौने दो ले रहा हूँ। आप चाहे तो डेढ़ इंच का लगाएंगे तो दो इंच भी ले सकते हैं। अब इसको सीधा कर लेंगे। अब उसके बाद दोस्तों हम शोल्डर लेंगे। हमारा शोल्डर है साढ़े सत्रह इंच, साढ़े सत्रह का हाफ करेंगे तो पौने नौ आएगा। पौने नौ पे यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर भी एक मार्क लगा लेंगे पौने नौ पे। और शोल्डर को यहाँ से नीचे की तरफ सवा दो इंच डाउन करेंगे। ये सवा दो इंच डाउन कर लेंगे। अब दोस्तों हम आर्म होल के लिए मार्क लगाएंगे। आर्म होल चेस्ट के हिसाब से निकलता है। हमारा चेस्ट है छत्तीस इंच, तो छत्तीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो नौ आएगा और इसमें हाफ इंच माइनस करके हम लोग आर्म होल के लिए यहाँ पर निशान लगा लेंगे। तो हमारा आर्म होल आएगा साढ़े आठ इंच। इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। इसको भी सीधा कर लेंगे दोस्तों। इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों।
अब हम लोग चेस्ट के लिए मार्क लगाएंगे दोस्तों। हमारा चेस्ट है छत्तीस इंच, छत्तीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो नौ इंच और इसमें दो इंच लूजिंग, तो हमारा आ जाएगा ग्यारह इंच। ग्यारह इंच पे यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। अब उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों पेट के लिए। पेट के लिए हम लोग यहाँ पर सोलह इंच पे मार्क लगा लेंगे। ये देखिए दोस्तों सोलह इंच पे, और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। हमारा पेट है बत्तीस इंच, बत्तीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो आठ आएगा और आठ में दो इंच लूजिंग मतलब दस इंच, दस इंच पे हम लोग यहाँ पर मार्क कर देंगे। अब आ जाते हैं दोस्तों हिप। हमारा हिप है चौंतीस इंच, चौंतीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो साढ़े आठ आएगा और साढ़े आठ में दो इंच लूज तो हमारा साढ़े दस, तो साढ़े दस में यहाँ पर हम लोग मार्क लगा लेंगे। ये देखिए दोस्तों ये राउंड स्केल है, राउंड स्केल की सहायता से हम इसको शेप दे देंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह शेप आएगा हमारा शर्ट का। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग इसको राउंड कर लेते हैं। ये देखिए हम लोग इसको राउंड कर लिए हैं। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा गले की तरफ। हमारा कॉलर है चौदह इंच, तो हम लोग यहाँ पर ढाई इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ पर भी ढाई इंच पे मार्क कर देते हैं और नीचे की तरफ, ऊपर से नीचे की तरफ भी ढाई इंच का मार्क लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों हम लोग मार्क लगा दिए हैं। अब इसको सीधा कर लेंगे, यहाँ पर सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब ये शोल्डर हम लोग जो डाउन किए हैं उसको भी यहाँ सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए हम लोग सीधा कर लिए हैं। यहाँ पर भी एक सीधी लकीर कर लेंगे और इसको राउंड करते हुए यहाँ पर ऐसे कर लेंगे। अब हम इसका कटिंग करेंगे दोस्तों। चलिए कटिंग करते हैं।
अब हम लोग पीछे पल्ला को कटिंग करेंगे दोस्तों। कपड़े को ऐसे बिछा लेना है उल्टा करके और हम लोग सामने पल्ला को लूजिंग के साथ 11 इंच काटे थे चेस्ट को, तो हम यहाँ पर पीछे पल्ले में आधा इंच कम करके काटते हैं तो हम लोग साढ़े दस ले लेंगे। यहाँ पर भी एक मार्क लगा लेंगे साढ़े दस में, यहाँ पर भी। ये देखिए दोस्तों, और इसको ऐसे पकड़ के, ये देखिए दोस्तों, इसको ऐसे किनारे से रख लेना है, अच्छे से सेट कर लेना है दोस्तों। ये देखिए हमारा इस तरफ भी बराबर आ गया है। अब हम यहाँ पर कपड़े को सीधा कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हम लोग कपड़े को सीधा कर लिए हैं। अब इसके ऊपर सामने पल्ला को रखना है दोस्तों। ये देखिए सामने पल्ला को हम यहाँ ऊपर में रखेंगे और यहाँ पर सामने पल्ला में ऊपर से चार इंच नीचे की तरफ एक मार्क लगा लेना है। यहाँ पर भी ऐसी करना है। सवा दो इंच हम लोग डाउन किए थे शोल्डर को, तो सवा दो इंच में ऐसे रख के हम लोग चार इंच पे यहाँ पर मार्क लगा लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, सीधा कर ली हम लोग चार इंच पे। अब इसको यहाँ पर सेट करना है जहाँ पर हमारा चार इंच का मार्क लगाया है और ये हमारा जो कपड़ा लास्ट है वहाँ पे सेट करना है इसको। ये देखिए दोस्तों, चाहे तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं ऐसे करके हमारा चार इंच पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, बराबर से हमारा चार इंच आ रहा है, चार इंच पे ये बराबर से हमारा सेट हो गया दोस्तों। ये देखिए, अब हम लोग शोल्डर का माप ले लेते हैं। यहाँ पे हमारा शोल्डर था साढ़े सत्रह इंच, तो हम लोग साढ़े सत्रह का हाफ होता है पौने नौ। अब पीछे पल्ला में हम लोग आधा इंच प्लस करेंगे दोस्तों। हम लोग सामने पल्ला में आधा इंच प्लस नहीं किए थे, अब पीछे पल्ला में हमको आधा इंच प्लस करना है, तो पौने नौ का सवा नौ इंच पे मार्क लगा देंगे। यहाँ पर भी सवा नौ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब इसको सीधा कर लेना है दोस्तों, इसको राउंड कर लेंगे। ये हो गया दोस्तों। अब हम इसका कटिंग कर लेते हैं।
ये देखिए दोस्तों, हम लोग पीछे पल्लों को कटिंग कर लिए हैं। अब यहाँ पर एक कट लगा देना है दोस्तों, शोल्डर ज्वाइंट के लिए सेंटर का Point लगा देना है कट। ये देखिए दोस्तों, कपड़े को उल्टे करके बिछा लेना है और फोल्ड कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने फोल्ड कर लिया है एक बार। अब इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे इस तरह। ये देखिए दोस्तों, हम लोग दोबारा से फोल्ड कर लिए हैं। अब हम लोग यहाँ पर साढ़े तीन इंच डाउन करेंगे। ये देखिए साढ़े तीन इंच डाउन, और यहाँ पर आर्म होल को हम सवा आठ इंच लेंगे दोस्तों। और हमारा आस्तीन का लंबाई है पच्चीस इंच, तो पच्चीस इंच में हम लोग एक इंच माइनस कर देंगे और यहाँ पर मार्क लगाएंगे, मतलब चौबीस इंच में हम लोग मार्क लगाएंगे। हमारा आस्तीन है पच्चीस इंच, तो हम लोग यहाँ पर एक इंच माइनस करके चौबीस इंच में मार्क लगाएंगे। यहाँ पर भी ऐसे करेंगे दोस्तों, चौबीस इंच पे माइनस, चौबीस इंच में मार्क लगाना है और इसको सीधा कर लेना है। ये देखिए हमने सीधा कर दिया है। और यहाँ पर छः इंच पे मार्क लगाना है दोस्तों, ये देखिए। और इसको इस ये स्केल की मदद से राउंड करते हुए इसको सीधा कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, ये हमने सीधा कर लिया इसको। और इसको यहाँ से ऐसे गुलाई देते हुए राउंड करते हुए इस तरह इस तरह कर लेना है दोस्तों। अब हम इसका कटिंग कर देंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हम लोग आस्तीन का कटिंग कर लिए हैं। अब हमको यहाँ पर एक कट लगा देना है दोस्तों सेंटर के लिए। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर लेना है, बराबर से फोल्ड करना है। ये देखिए दोस्तों, हमने सही से फोल्ड कर लिया है। और इसको नाखून से ऐसे ऐसे कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पर मार्क आ गया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम आस्तीन का पट्टी के लिए पाँच इंच पे मार्क लगा देंगे। ये देखिए पाँच इंच पे, और जहाँ से हम मार्क किए हैं वहाँ से आधा इंच दूर इस तरफ हमको कट लगाना है। ये देखिए दोस्तों, आधा इंच मार्क किए हैं, आधा उससे आधा इंच दूर कट लगाए हैं पाँच इंच पे पट्टी के लिए। अब हम लोग, अब हमको दोस्तों जहाँ से जिस तरफ हम लोग पट्टी के लिए कट लगाए हैं उसके अपोजिट साइड यानी इस तरफ हमको हाफ से पौना इंच ऐसे डाउन करना है। ये देखिए दोस्तों, हाफ इंच से पौन इंच तक आप डाउन कर सकते हो। ये देखिए दोस्तों, मैंने डाउन कर दिया है। ये इसका शेप ऐसा आएगा दोस्तों। ये देखिए मैंने डाउन किया हुआ है। ये हमारा सामने पल्ला में फिट होगा और डाउन नहीं किया है वो पीछे तरफ आएगा। तो पीछे तरफ ही हमारा आस्तीन का जो पट्टी लगाएंगे, ये देखिए दोस्तों पट्टी लगाएंगे वो आएगा। ये हमारा आस्तीन का कटिंग कंप्लीट हो गया दोस्तों। अब हम शोल्डर का कटिंग करेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब हम शोल्डर का कटिंग करेंगे। सबसे पहले ये जो राउंड है इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, सीधा कर लिए, अब इसको कटिंग कर लेंगे। अब इसको ऐसे करके फोल्ड कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए फोल्ड कर लिए हम लोग। हमारा आस्तीन था साढ़े सत्रह इंच, तो साढ़े सत्रह का हाफ होगा पौने नौ, और इसमें आधा इंच इसमें प्लस करेंगे तो हमारा आएगा सवा नौ। हम लोग यहाँ पर सवा नौ इंच पे मार्क कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए सवा इंच, और यहाँ से यहाँ साढ़े पाँच इंच, क्योंकि हमने पीछे पल्ला को सामने पल्ला से चार इंच छोटा काटा था, तो हम लोग यहाँ पर साढ़े पाँच इंच लेंगे। और यहाँ पर साढ़े सात, यानी नीचे से ऊपर, ये देखिए दोस्तों साढ़े सात, और यहाँ पर मार्क लगा देंगे। और ऊपर से नीचे डेढ़ इंच पे भी एक मार्क लगा लेंगे, यहाँ पर भी वैसे ही करेंगे साढ़े सात और ये डेढ़ इंच। अब यहाँ से यहाँ तीन इंच पर मार्क लगा लेंगे। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, अब इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों।
यहाँ पर भी एक मार्क लगा लेंगे दोस्तों, शोल्डर के लिए है, लंबाई है तो हमारा शोल्डर का, तो सवा नौ पे यहाँ पर हम लोग सवा नौ पे लगाए थे, पौने नौ हमारा शोल्डर का हाफ हुआ, प्लस इसमें आधा इंच ऐड किए थे तो सवा नौ हुआ, तो हम सवा नौ पे मार्क कर लेंगे और इस Point से इस Point को हम लोग सीधा कर लेंगे दोस्तों और यहाँ से राउंड शेप दे देंगे। चलिए दोस्तों इसका कटिंग कर लेते हैं शोल्डर का। देखिए दोस्तों अब यहाँ पर एक कट लगा देना है सेंटर के लिए, यहाँ पर भी सेंटर के लिए कट लगा देना है। यह हमारा शोल्डर का भी कटिंग पूरा हो गया दोस्तों।